तो हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप लोग अच्छे होंगे। और मेरा नाम है उत्तम, आप लोग देख पा रहे हैं BISWAS GAMER यूट्यूब चैनल। तो गाइस एक बार और मैं फिर से एक और बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हो मैं सारा कंपोनेंट्स बाय कर लिए गाइस। अभी flipkart और अमेजोन में काफ़ी अच्छा खासा डील चल रहा है, सेल चल रहा है, और वहाँ से गाइस मैंने परचेस कर लिए सारा कंपोनेंट्स। यहाँ पे देख सकते हो आ चुके हैं गाइस। काफ़ी सस्ता में ये सब मैंने परचेस किए हैं। क्या प्राइस रहेगा सारा कुछ बताएंगे। और आज का जो पीसी है इंटेल i3 processor का साथ बिल्ड होगा। और ये जो पीसी है गाइस काफ़ी सस्ता में बिल्ड हो रहा है, लगभग छः हज़ार के अंदर ही, पाँच हज़ार से कुछ ज़्यादा पड़ेंगे गाइस ये पीसी। यहाँ पे फ्रंट का कैबिनेट, साथ ही साथ गाइस इस पीसी में ना मैंने एक ग्राफिक्स कार्ड भी लगाएंगे, ताकि यार गेम में ना ग्राफिक्स कार्ड बिना मज़ा नहीं आते हैं। तो सारा कुछ आपको दिखाएंगे। तो चलो यार एक एक करके ना सारा कुछ मैं आपको दिखाते हैं कि कंपोनेंट्स क्या क्या मैं यूज़ करने जा रहा है। उसके बाद हम बिल्ड करेंगे गाइस, खुद ही बिल्ड करेंगे आज का पीसी को। तो यहाँ पे चलो मैं इसे ना खोलते हैं। तो ये रहा गाइस अपना नील कटर और इसी से ही मैं इसे खोलेंगे। अभी देख सकते हो गाइस सारा कुछ जैसे आया है वैसे ही है, मैं अभी तक कुछ भी नहीं खोले हैं गाइस। ओके, तो ये रहा गाइस सीपीयू, देख सकते हो। यहाँ पे कुछ बिल वगैरह भेजे हैं ये लोगों ने, ये देख सकते हो। तो ये सब एड्रेस वगैरह रहता है गाइस, कुछ पर्सनल रीजन से हम नहीं दिखा सकते हैं। और यहाँ पे ये सब क्या है गाइस पता नहीं, इसे साइड में रख लेते हैं और इसे यहाँ से गाइस निकलते हैं। तो ये रहा गाइस सीपीयू कैबिनेट, देख सकते हो, जो कि एक नॉर्मल कैबिनेट। मैंने यहाँ पे ना कैबिनेट पे ज़्यादा खर्चा नहीं किए हैं, ताकि यार कंपोनेंट्स में ज़्यादा खर्चा करेंगे तब भी ना यार गेमिंग में परफॉर्मेंस मिलेंगे, कैबिनेट में और क्या परफॉर्मेंस मिलेंगे भाई, आरजीबी लगा के क्या होगा। यहाँ पे देख सकते हो कैबिनेट जो कि एक हज़ार के आसपास इसका कीमत है गाइस। साइड में हम दे देंगे, आप लोग देख लेना, बार बार वो सब दिखा के आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो सही कैबिनेट है गाइस। यहाँ पे एक फ़ैन लगा सकते हैं, पीछे यहाँ पे एक फ़ैन लगा सकते हैं, और यहाँ पे एक फ़ैन तो रहेगा पीएसयू का साथ। और गाइस यहाँ पे बाकी जो सामान है ना यहाँ पे मैं दिखाते हैं गाइस इसका अंदर क्या है। ओके, तो गाइस इसका अंदर है सीपीयू फ़ैन, क्योंकि यार सीपीयू काफ़ी गर्म होते हैं और उसे ठंडा करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके अंदर एक सीपीयू फ़ैन दिया है गाइस। कहाँ से खोले, यहाँ से। ओके, तो ये रहा गाइस सीपीयू फ़ैन, देख सकते हो, जो कि एक नॉर्मल फ़ैन ही है। और यहाँ पे थर्मल पेस्ट भी लगा हुआ है गाइस, हाथ में लग गया तो आ, कोई बात नहीं गाइस, हम पोंछ लेते हैं। और यहाँ पे एक थर्मल पेस्ट भी दे दिए है इन लोगों ने, तो अच्छा बात है गाइस। और ये रहा गाइस अपना सीपीयू, ठीक है, ये रहा गाइस सीपीयू, मैंने इसका अंदर डाल के रखे हैं, i3 processor है गाइस। ये रहा गाइस सीपीयू का एक्चुअल पैकेजिंग। यहाँ पे कैमरा में आ रहा है कि नहीं गाइस आप देख लो। ये i3 CPU है, थर्ड जनरेशन है गाइस, और इसीलिए इस पीसी का कीमत इतना कम है गाइस। यहाँ पे देख सकते हो ये i3 थर्ड जनरेशन का है। तो काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस मिलेंगे, दिखाएंगे गाइस सारा कुछ, एफ पी एस वगैरह टेस्ट करेंगे। और यहाँ पे एक वाईफाई डंगल भी लिए है जो कि दो सौ ढाई सौ में मिल जाते हैं गाइस। और ये क्या है, अच्छा इसे खोलते हैं गाइस। तो गाइस इसका अंदर है पी एस यू यानी पावर सप्लाई यूनिट, देख सकते हो गाइस फ्रंटेक का ही है। ओके तो गाइस यहाँ पे जो पी एस यू है ना, ये देख सकते हो फ्रंटेक का है। और कितना वाट का है गाइस वो तो हम बाद में आपको बताएंगे। लगभग 500 वाट का होते हैं इस टाइप का पी एस यू, तो ऐसा ही कुछ होगा। इसे भी खोल के आपको दिखाते हैं। यहाँ पे स्क्रू वगैरह दिए हैं साथ में। ओके और ये रहा केबल जो कि सी पी यू में लगता है ना, वो इसका साथ ही मिल जाते हैं गाइस। तो ये रहा गाइस सी पी यू, ये देख सकते हो गाइस सी पी यू। और यहाँ पे लिखा है गाइस, क्या लिखा है, Intel core i three बत्तीस सौ चालीस, ऐसा कुछ आ रहा है ना कैमरा में।
हाँ।
ओके तो गाइस यहाँ पे सारा कंपोनेंट्स हो चुका है। अब मदरबोर्ड देख लो जो कि h61 जो कि सपोर्ट करेंगे फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन और third generation C P U, I three से लेके आई सेवन हर एक सी पी यू ये सपोर्ट करेंगे। और इसका साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है। और ये जो है ना एक कॉम्बो बाई किए है गाइस, केवल मदरबोर्ड ही नहीं बाई किए, इसके साथ कॉम्बो मिलते हैं कि अब सी पी यू, रैम सारा कुछ कॉम्बो ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं इसे खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। ओके तो गाइस देख सकते हो इसका अंदर क्या क्या मिले हैं। इसके अंदर गाइस एक केबल मिलते हैं जो कि SATA cable SSD hard disk connect करने के लिए। और यहाँ पे मिल जाते हैं आईओ शील्ड जो कि जहाँ पे भाई पोर्ट वगैरह वो गार्ड होता है ना एक ठो वही। और इसका अंदर गाइस सोलह जी बी रैम मिले हैं कॉम्बो का साथ, देख सकते हो आठ आठ सोलह G B D D R three का। और यहाँ पे एक एस एस डी भी मिला है, देख सकते हो। और इस सब का प्राइस जो है ना गाइस साइड में हम दे देंगे, वहाँ से आप लोग देख लेना। ओके और क्या मिला है, और कुछ नहीं है ना। ओके तो गाइस ये देख सकते हो मदरबोर्ड एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में है, दो दो रैम स्लॉट है। और यहाँ पे हम लोग ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे। और गाइस और क्या है, और कुछ नहीं है ना। इसे एक बार खोल के दिखाते हैं। ये देख सकते हो गाइस, इसे कैसे खोले, चलो गाइस वो सब बाद में देख लेंगे। हाँ ये देख सकते हो यहाँ पे सीपीयू लगेंगे। तो सारा कुछ हम खुद असेंबल करेंगे आज गाइस पीसी को। अब आ, सारा कुछ मैंने दिखा दिया है, अब बारी है गाइस ग्राफिक्स कार्ड का, है ना। तो चलो यार ग्राफिक्स कार्ड भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे गाइस बॉक्स में देख सकते हो R T X thirty eighty T I जो कि इस मदरबोर्ड में नहीं लगेंगे, तो बहुत लोग कमेंट करेंगे। तो गाइस मैंने एक सेकेंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड ख़रीदे और जहाँ से ख़रीदे वहाँ से गाइस ये बॉक्स मेरे को दे दिया ताकि ये अच्छा लगे वीडियो में, क्योंकि यार ये बजट गेमिंग पीसी है ना। और ये जो ग्राफिक्स कार्ड है ना, इसका कीमत ही गाइस अभी का टाइम पे मान लो सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार रुपया गाइस खाली इस ग्राफिक्स का कीमत, ठीक है। और गाइस इसका अंदर आएंगे ग्राफिक्स कार्ड, तो ये देख सकते हो गाइस ये एक refurbish second hand open box था गाइस, एकदम बिल्कुल न्यू कंडीशन में देख सकते हो गाइस, कहीं पे कुछ नहीं हुआ है, एकदम न्यू, कहीं पे धूल वूल कुछ भी नहीं है। ये देख सकते हो गाइस, पोर्ट वगैरह भी देख लो, एकदम न्यू कंडीशन में। तो गाइस मुझे ये लगभग सात सौ रुपये में मिल गया, ठीक है। और इस टाइप का आप लोग खरीद सकते हो, नया भी मिल जाते हैं, लगभग पच्चीस सौ दो हज़ार में आपको मिल जाएंगे। तो G T seven thirty four G B graphics card, ठीक है। तो गाइस freefire जैसा गेम तो आराम से चला सकते हैं ये ग्राफिक्स कार्ड। तो गाइस यहाँ पे मैंने सारा कुछ आपको दिखा दिए। तो चलो यार अभी जो है सारा कुछ सेटअप करते हैं। तो गाइस लगभग एक डेढ़ घंटा मेहनत के बाद फाइनली मैं अपना पीसी बना लिया। यहाँ पे देख सकते हो गाइस सारा वायर मैनेजमेंट किए। तो गाइस यहाँ पे ना वायर मैनेजमेंट मैंने सही से नहीं कर पाया, इसका रीज़न क्या है, ये जो पीएसयू है ना ये काफ़ी सस्ता है, लगभग छः सौ सात सौ में मिलता है और इसका वायर जो है ना काफ़ी छोटा रहते हैं। फिर भी गाइस मैंने थोड़ा बहुत यहाँ पे देख सकते हो साइड साइड में यहाँ पे लगा दिए और जो भी कंपोनेंट्स मैंने दिखाया था वो सारा कुछ मैंने इंस्टॉल कर लिया, देख सकते हो। यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड आठ आठ सोलह जी बी का रैम है गाइस इस पीसी में। तो चलो गाइस अब पावर देके देखते हैं कि ये ऑन होता है कि नहीं, सारा कुछ सही से किया है कि नहीं। यहाँ पे अभी तक खुला हुआ है सारा कुछ। तो मॉनिटर में पावर आ चुके हैं और यहाँ से हम लोग पावर बटन प्रेस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे फ़ैन वगैरह घूम रहा है गाइस, मुझे लगता है ये ऑन हो जाएंगे। ओके, फ्रंटेक h61 जो motherboard यूज़ किया है गाइस वही दिखाया, H D M I one और ये घूम रहा है। तो देखते हैं गाइस ऑन होता है तो कितना जल्दी ये ऑन होता है। ओके, रिकवरी क्या कुछ आ रहा है गाइस यहाँ पे देख सकते हो। तो चलो मैं यहाँ पे यहाँ पे भाई ट्रैवल ट्रैवल शूट ऐसा क्या कुछ आ रहा है यार।
तो गाइस क्या है ना कि ये जो पीसी है, इस पीसी में ये, ये जो SSD है ना गाइस, इसका अंदर Windows 10 इंस्टॉल है, ठीक है। तो मैं चाहते कि गाइस एक बार जो है ना ट्रबल शूट कर लेते हैं, ताकि जो भी चीज़ पहले था ना वो भाई सारा कुछ डिलीट हो जाए और एक नया पीसी बन जाए, ठीक है। रीसेट दिस पीसी करेंगे, रिमूव एवरीथिंग कर देते हैं, ओके। एक फ्रेश Windows 10 गाइस इस पीसी में हम लोग इंस्टॉल करेंगे, ओके। तो देखते हैं गाइस इसमें तो टाइम लग, लगते हैं। यहाँ पे देख सकते हो आया है just remove my file, fully clean the drive, fully clean clean करेंगे, ओके। और ये रहा कनेक्शन वगैरह देख सकते हो, वाईफाई डंगल भी लगाए गाइस यहाँ पे। ये रहा अपना माउस, कीबोर्ड, ये सब कनेक्ट किए हैं। तो देखते हैं गाइस ये ऑन होता है और गेम प्ले कैसे होता है गाइस, सारा कुछ दिखाएंगे, एफपीएस वगैरह कैसा मिलता है वो भी दिखाएंगे गाइस। तो इसमें तो टाइम लगेंगे, तो चलो चलो गाइस ये सब करके ही मिलेंगे। और यहाँ पे गाइस फाइनली मेरा पीसी जो है ना बूट हो चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हो गाइस ये पीसी काफ़ी फास्ट भी है क्योंकि मैंने इसमें लगाया है एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड। तो चलो यार एक बार देख लेते हैं जो जो चीज़ मैंने लगवाया है वो सही से आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैं अपना टास्क मैनेजर ओपन कर लिए और यहाँ से हम लोग जाएंगे परफॉर्मेंस में, ये रहा। तो गाइस सबसे पहले देख लो सीपीयू जो है ये i3 बत्तीस चालीस और स्पीड है थ्री पॉइंट फोर जीरो GHz. तो ठीक ही है यार, गेम तो खेल सकते हैं। free fire पाँच सौ एम बी का गेम है। मेमोरी यानी रैम देख सकते हो सोलह जी बी का रैम मैंने इंस्टॉल किए है, सोलह जी बी ही आए हैं। और यहाँ पे स्टोरेज यानी डिस्क देख सकते हो पाँच सौ बारह जी बी का साटा SSD लगाए है। तो यार आप लोग भी ट्राई करना, जो कॉम्बो मिलते हैं ना उसे परचेस करने का कोशिश करना, शायद आपको थोड़ा सा कम बजट में एक अच्छा खासा PC build हो जाएंगे। और यहाँ पे गाइस मैं अपना सारा सेटअप कंप्लीट कर लिया। मैंने इस पीसी में हम लोग का जो पॉपुलर free fire गेम है ना उसे भी इंस्टॉल कर लिए। और बहुत सारा अपडेट आते हैं जब नया विंडो फर्स्ट टाइम डलवाते हैं ना, तो वो सब करके ही गाइस मैं यहाँ पे गेम प्ले वगैरह थोड़ा बहुत दिखाएंगे कि इस पीसी में कैसा गेम प्ले चलते हैं। लगभग छः हज़ार का बजट में भाई ये पीसी बन चुका है और इस बजट में तो एक अच्छा खासा फ़ोन भी नहीं बनते। तो देख सकते हो गाइस free fire मैंने खेल रहा है इस पीसी से। तो आप लोग चाहो तो बाय कर सकते हैं। मैंने flipkart से सारा कंपोनेंट्स बाय किए। और यहाँ पे गाइस हेडशॉट आप लोग देख लो भाई, क्या गजब का हेडशॉट। तो पीसी में ये नॉर्मल चीज़ होते हैं, दस उंगली से गेम प्ले करते हैं और हाथ में माउस रहता है तो जितना चाहे उतना ड्रैग कर सकते हैं और मतलब अनलिमिटेड डीपीआई मिल जाते हैं। बाद में आपको डीपीआई कम करना होता है, नहीं तो आप कंट्रोल ही नहीं कर पाओगे। यहाँ पे देख सकते हो सारा कुछ वर्क कर रहा है ए एस डी डब्ल्यू। तो बहुत लोग बोलते हैं कि अपना जो की मैपिंग है वो एक बार दिखाओ। तो गाइस ये रहा अपना की मैपिंग। इसे मैं कैसे आप लोगों को दूँ भाई, कैसे फाइल बना के देना होता है ना, मेरे को नहीं पता। अगर किसी को पता है तो बताना कमेंट में। तो यहाँ पे गाइस मैंने स्टार्ट कर लिए एक बिरमुडा रैंकेड गेम जो कि मैंने इस पीसी से ही खेले हैं। तो छोटा सा ही वीडियो है, कुछ गेम प्ले आप लोगों को दिखाना चाहते हैं तो बने रहना गाइस वीडियो में। आई होप कि आपको बोर नहीं करेंगे, आपको अच्छा ही लगेंगे। और उतरते ही गाइस यहाँ पे देख सकते हो एक डाउन, क्या गजब का हेडशॉट के साथ यहाँ पे एक और एवी डाउन। तो यहाँ पे गाइस दो किल उतरते ही हो चुके हैं। तो देखेंगे गाइस कितना किल होते हैं इस गेम में और बुया मिलता है कि नहीं।
और ये गेम प्ले आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक करना, अभी तक मैंने बोला नहीं है लाइक करो, तो अगर वीडियो अच्छा लगे तभी लाइक करना। तो यहाँ पे गाइस मैंने गेम प्ले इसीलिए स्टार्ट किए ताकि आप लोगों से बहुत सारा बात करनी है। बहुत लोग कमेंट करते हैं, वैसे मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई तो करते हैं, जो मेरा सब्सक्राइबर है उसको पता होगा मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करते हैं। तो कमेंट में सारा चीज़ डिटेल्स में बोलना पॉसिबल नहीं होते हैं। तो सबसे पहला सवाल जो रहता है ना गाइस वो है बजट गेमिंग पीसी को लेके। बजट में कौन सा पीसी आए उसमें हम लोग अच्छे से गेम प्ले कर पाए, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, लाइव स्ट्रीमिंग, अपना यूट्यूब करियर स्टार्ट करेंगे, तो ये सब चीज़ लेके कमेंट करते हैं लोग। तो देखो भाई, अगर आपको मल्टीटास्क, गेमिंग, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये सब करोगे ना तो सीपीयू थोड़ा सा फास्ट होना चाहिए, साथ में एक ग्राफिक्स कार्ड आपको लेना ही है। तो एक बजट गेमिंग बिल्ड करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक प्रोसेसर। तो लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि इंटेल का प्रोसेसर बाय करें या राइजन का प्रोसेसर। और बजट गेमिंग के लिए जो सबसे पॉपुलर प्रोसेसर है ना वो है इंटेल का i5 बारह चार सौ एफ और राइजन का छप्पन सौ जी प्रोसेसर। तो अभी का टाइम पे जी को मत परचेस करो तो ही बेहतर होगा आपके लिए। जी टी एक तो नया आया है और इसका दाम भी कम है, परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा ज़्यादा है, तो जी टी का ही हम बात करेंगे। तो गाइस ये दोनों प्रोसेसर लेके ही बात करेंगे जो कि तीस चालीस हज़ार का अंदर एक अच्छा खासा पीसी आपको बना के देंगे। उसमें आप लोग गेम प्ले कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं गाइस। अच्छा प्रोसेसर है और आपको freefire जैसा गेम खेलना है तो खेल सकते हैं। दोनों प्रोसेसर से ही freefire जैसा गेम बहुत ही स्मूथली रन कर जाएंगे, साथ ही साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग सब कुछ हो जाएंगे और जो पीसी गेम्स GTA 5 वगैरह भी चल जाएंगे। यूट्यूब में सर्च कर लेना, सारा गेम उस सीपीयू से प्ले हो जाते हैं गाइस। तो फ्यूचर प्रूफ के लिए गाइस मैं तो बोलेंगे वही सीपीयू को बाय करो, थोड़ा सा बजट बढ़ा लो क्योंकि पीसी एक दिन के लिए नहीं होते हैं। तो गाइस आप बात करते हैं कि कौन सा लेना सही रहेगा। तो देखो परफॉर्मेंस वाइज अगर देखा जाए, जो इंटेल i5 बारह चार सौ एफ, इसका दाम कम है, लगभग नौ हज़ार में मिल जाते हैं और इसका परफॉर्मेंस ज़्यादा है। और जो जी टी जो है ना छप्पन सौ जी टी, इसका दाम भी थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग बारह हज़ार साढ़े बारह हज़ार ऐसा बिकता बिकता है अमेजन flipkart में और इसका परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा कम है। तो कौन सा लेना सही रहेगा? तो ऑब्वियसली सभी लोग बोलेंगे कि इंटेल का ही प्रोसेसर लेंगे, राइजन का क्यों लेंगे, जब दाम भी कम है, एफ पी एस ज़्यादा मिलते हैं तो इंटेल का ही सही है। तो देखो यहाँ पे एक बात यह है कि इंटेल का जो प्रोसेसर है ना, इसमें कोई भी ग्राफिक्स नहीं है, आपको अलग से एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स खरीदना ही है पीसी बिल्ड करने का साथ साथ, नहीं तो भाई कोई भी स्क्रीन वगैरह नहीं आएगा। अगर राइजन का सीपीयू लोगे ना तो वहाँ पे इंटीग्रेटेड एक जीपीयू मिल जाते हैं। अगर पीसी बिल्ड करने का साथ साथ कोई भी जीपीयू यानी ग्राफिक्स कार्ड नहीं लिए फिर भी स्क्रीन आएंगे, थोड़ा बहुत गेम प्ले कर पाएंगे। बाद में जब पैसा होगा उस समय आप ग्राफिक्स कार्ड खरीद के पीसी को अपग्रेड कर सकते हैं और अच्छा परफॉर्मेंस पाने के लिए, तो ये चीज़ कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे अगर आपके पास पैसा बहुत ही कम है तो आप राइजन छप्पन सौ जी या जी टी को परचेज़ कर सकते हैं। बाद में तो पैसा एक टाइम पे होगा, मान लो छः महीना चार महीना बाद, तो उस समय एक ग्राफिक्स कार्ड खरीद सकते हो। लेकिन अभी आपका पास पैसा है तीस चालीस हज़ार, तो मैं तो कहूँगा कि इंटेल का साथ जाओ, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है ये। बाद में आया है राइजन छप्पन सौ जी का बाद आया है और इसका परफॉर्मेंस भी थोड़ा बहुत ज़्यादा ही है। और PC build करने के लिए गाइस आपको केवल प्रोसेसर ही नहीं, इसका साथ और भी चीज़ चाहिए होता है, मदरबोर्ड, रैम, SSD, ये सब चाहिए होता है ना। तो अभी का टाइम पे एटलीस्ट यार सोलह जी बी रैम लगाना अपना पीसी में। मैं यहाँ पे इस पीसी में ही सोलह जी बी रैम लगाया, तो बत्तीस जी बी रैम होगा तो और अच्छा है, लेकिन बत्तीस जी बी रैम हैंडल करने के लिए आपका जो सिस्टम है वो भी और तगड़ा होना चाहिए। एटलीस्ट यार एक लाख से ऊपर PC build हो जाएगा तब सही रहेगा। तो नॉर्मल पीसी तीस चालीस हज़ार पचास हज़ार में जो PC build होगा ना, उसमें सोलह G B RAM guys enough है। तो सोलह जी बी रैम एक स्लॉट में मत लेना, दो स्लॉट में सोलह जी बी रैम लगाना गाइस, उसका जो परफॉर्मेंस है ना थोड़ा सा अच्छा मिल जाते हैं। तो एक स्लॉट में लगाने लगाने से एक फ़ायदा है कि बाद में एक और स्लॉट में आप सोलह जी बी खरीद के लगा सकते हैं, तो ये एक फ़ायदा हो जाता है। तो अब बात करते हैं गाइस एक पीसी में जो एक्चुअल में गेमिंग कराएंगे ग्राफिक्स कार्ड। तो अगर आपका पीसी में थोड़ा बहुत गेम प्ले, साथ ही साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग, लाइव स्ट्रीमिंग और आपका यूट्यूब करियर वगैरह स्टार्ट करना चाहते हो तो गाइस मैं कहूँगा कि एटलीस्ट यार एट जी बी का ग्राफिक्स कार्ड लगाना। अभी का टाइम पे कम से कम थर्टी फिफ्टी से नीचे मत लगाना। अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग चालीस पचास हज़ार में ये PC build हो जाएंगे RTX thirty fifty का साथ। तो अगर आपका बजट है, आप एक ही एक ही साथ सारा कुछ खरीद के PC build करना चाहते हैं तो राइजन छप्पन सौ जी प्रोसेसर को मत लेना अभी का टाइम पे। इंटेल i5 बारह चार सौ एफ को लगा सकते हैं। और बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा सा और पैसा बढ़ा के ना, जो थर्टीन सीरीज़ आया था ना, थर्टीन सीरीज़ में इंटेल में काफ़ी जंप मारा, उस समय काफ़ी अपग्रेड हुआ था। तो तेरह चार सौ एफ अगर ले सकते हैं तो गाइस लेना, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, मुझे लगता है छः सात हज़ार का डिफरेंस होगा। अगर पैसा कम है एक टाइम पे तो थोड़ा सा वेट कर लो, पैसा अरेंज कर लो, क्योंकि पीसी देखो हर दिन नया नया पीसी आप नहीं खरीद सकते हो। एक बार खरीद लिए तो चार पाँच साल फिर पापा मम्मी को बोलोगे ना तो यार गाली देगा। तो थोड़ा सा वेट करके एक अच्छा पीसी ही बिल्ड करो, यही कहेंगे, क्योंकि इसका जो स्मूथनेस, इसका जो एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहेंगे आपका साथ, कोई भी लैग वगैरह नहीं होगा। पीसी में दिन भर रात भर गेम खेलो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है गाइस, लैग नहीं होता है, गर्म नहीं होते हैं, बैटरी का कोई इशू नहीं है। फ़ोन में कुछ टाइम बाद बैटरी ख़त्म होते हैं, अगर चार्ज में लगा के गेम प्ले करोगे तब तो यार लैग करना स्टार्ट करते हैं और फ़ोन का लाइफ वाइफ बहुत जल्दी कम हो जाते हैं। और पीसी में ये सब नहीं होते हैं। तो एक अच्छा PC build करने के लिए गाइस वही आपको बताना था कि लगभग तीस चालीस हज़ार में से ही पीसी बिल्ड करो, उसमें अच्छा खासा गेम प्ले, थोड़ा बहुत स्क्रीन रिकॉर्डिंग सारा कुछ हो जाता है गाइस। freefire जैसा छोटा गेम तो आराम से चल जाएंगे। वैसे यहाँ पे मैंने इस पीसी से गेम प्ले कर रहा है, यहाँ पे काफ़ी बार अटक रहा था गाइस, मैंने वहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया, वो सब कट कर दिए। उसके बाद आता है मदरबोर्ड। हाँ गाइस, एक अच्छा पीसी बिल्ड करने के लिए आपको एक अच्छा मदरबोर्ड भी चाहिए, क्योंकि ये सारा कुछ झेलेगा, सारा कुछ हैंडल करेंगे, अपना सीपीयू, अपना ग्राफिक्स कार्ड, रैम, सब कुछ। तो ये भी काफ़ी हीट होते हैं। तो एटलीस्ट अभी का टाइम पे यार वाईफाई वाला मदरबोर्ड ही लेना।
तो अभी का टाइम में तो लेटेस्ट वाईफाई सिक्स ई चल रहा है तो वो काफ़ी महंगा हो जाएंगे। मैं यहाँ पे बजट गेमिंग पीसी का बात कर रहा है, तो एटलीस्ट जो आठ सौ दो ऐसा करके वाईफाई आते हैं ना, उसी को ही लेना। और चार रैम स्लॉट रहे तो वो और अच्छा रहता है। अगर बजट कम है तो दो रैम स्लॉट भी ले सकते हैं। और गाइस एक एक्सपीरियंस जो मेरा साथ हुआ है इतना दिन PC build करते करते, दुकान में लोग मैक्सिमम लोग जो है ना गाइस दुकान से ही PC build करते हैं, ऑनलाइन से सामान खरीद के कंपोनेंट्स खरीद के PC build कम ही होते हैं, क्योंकि उसको पता नहीं होता है कैसे क्या लगाना होता है। देखो दुकान में जब जाओगे ना, दुकानदार आपको कोई भी चीज़ लगा देगा ऐसा उल्टा सीधा बोल के, क्योंकि बहुत सारा कंपोनेंट्स है। पहले शुरू में बोलेगा हाँ सब कुछ है, अच्छा PC build हो जाएंगे, तो सारा कुछ पहले खुद आप डिसाइड कर लेना, उसके बाद ही दुकान में जाना। अगर दुकान में नहीं है वो सब कंपोनेंट्स तो बोलना कि आप ला के दो, नहीं तो हम दूसरा दुकान में जाएंगे। और जब PC build करेंगे तो अपना सामने ही बिल्ड करवाना, सारा कंपोनेंट्स का सील देख लेना। तो गाइस इस चीज़ को लेकर ना मैं एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा, मेरा जो एक्सपीरियंस है PC build करने का वो सारा कुछ मैं आप लोग को शेयर करेंगे, आप लोग को हेल्प करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हो गाइस लगभग पच्चीस किल यहाँ पे मैंने कर लिया और मैक्सिमम हेडशॉट का साथ। अभी भी तीन एलाइव है, अगर बुया मिले तो सत्ताईस किल हो जाएंगे। तो गाइस ये सब गेम प्ले लोग अपलोड कर देते हैं, कोई भी वॉइस ओवर नहीं है, कुछ भी नहीं है, नॉर्मल सा, उसमें भी भाई मिलियन में व्यूअर्स आ जाते हैं। यार सपोर्ट किया करो, वीडियो को लाइक करो और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर करो। और हाँ कमेंट जरूर करना कि आपका बजट क्या है, क्योंकि मैं अगला पीसी जो बिल्ड करके दिखाएंगे ना वो आपका बजट का अकॉर्डिंग ही होगा, तो कमेंट जरूर करना। अगर किसी ने मेरा जैसा यही PC build करना चाहते हैं तो एक अपग्रेड कर लेना, जो सीपीयू मैंने लगाया ना इंटेल i three, तो वहाँ पे i seven लगा लेना थर्ड जनरेशन का, वो काफ़ी पावरफुल है। और इसी के साथ ही गाइस आज का वीडियो को हम लोग यहाँ पे ही एंड करेंगे। तो चलो यार बाय, मिलते हैं कोई अगला वीडियो का साथ।
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
You fuckhead!